जिग्यासु मित्रों बहुत बहुत अभिनंदन है आपका दिव्व स्रजन में परतेक दिवस की भाती आज भी हम यहाँ पर लाइव चर्चा का कारिकरम शुरू कर रहे हैं आप सभी का अभिनंदन है इस कारिकरम में और आज जो लाइव चर्चा का विशय है शिवसुत्र पे चर्चा आगे बढ़ रही है तो शिवसुत्र के बारे में हमने जो सुना जो विचार सुने कि किस प्रकार से शिवसुत्र में आत्मा की स्थती को बताने का प्रयास किया गया है और इसी तरह से इसे नर्तक आत्मा पिछले सुत्र में हमने सुना कि नर्तक आत्मा अर्थात आत्मा ही नर्तक है आत्मा का नर्त्य क्या है तो आत्मा का नर्त्य क्या है इस विशय को इसपश्ट करने का प्रयास किया गया आत्मा का निर्त्य होता है और वह निर्त्य कैसा है तो पिछले व्याख्यान में पिछले लाइव सेशन में पिछले लाइव चर्चा में हमने इसी विशय पर चर्चा की थी कि आत्मा का निर्त्य क्या है मुझे नहीं लगता कि उसको हम दुबारा से फिर से हम उसको बोले या उसके बारे में बताएं वास्तों में जगत में जो कुछ भी हो रहा है वो सब उसी आत्मा की अभी व्यक्ति है ब्रह्म की अभी व्यक्ति है तो सबकुछ उसी का है उसी का निर्थ्य है सारे चरित्र वो स्वेम ही खेलता है सबकुछ वो स्वेम ही बन जाता है तो सबकुछ उसी का है और उसी का यह निर्थ्य भी है लेकिन लेकिन कोई भी नाटक करने के लिए कोई भी निर्थ्य करने के लिए ताकि लोग उसे देखें कोई भी नाटक करने के लिए कोई भी निर्त्य करने के लिए क्या आवश्यक है उसका आधार मिलना चाहिए और आधार क्या है रंग मंच स्टेज अगर कोई डांसर डांस करता है अगर कोई एक्टर एक्टिंग करता है यदी कोई नेता जी कुछ भाशन देते हैं तो उनको स्टेज तो चाहिए ना उनको मंच चाहिए रंग मंच चाहिए रंग मंच और रंग मंच पर खड़े होकर ही तो भाशन देंगे रंग मंच पर खड़े होकर ही तो नाटक और उसका निर्त्य कैसा है उसको भी हमने सुना पूरी तरह से अन इंटेंशनल है लेकिन आज हम विचार करेंगे कि निर्त्य कैसा है यह तो हो गया है लेकिन निर्त्य कहां हो रहा है रंग मंच पे होगा तो आत्मा रूपी नर्तकी का रंग मंच क्या है वह किस रंग मंच पर निर्त्य करता है तो आत्मा रूपी नर्तकी का रंग मंच क्या है और वो किस रंग मंच पर निर्त्य करता है इसी बात की चर्चा आज हम करेंगे और यह सुत्र कहता है रंगों अंतरात्मा रंगों अंतरात्मा अर्थात जो रंगमंच है वो स्विम अंतरात्मा है अब इस अंतरात्मा को हम कैसे समझे इसकी भी दो अभिव्यक्तियां है एक जीव रूप में है एक ब्रह्म रूप में है तो ब्रह्म रूप में तो वही सब कुछ है जीव भी वही है आत्मा भी वही है ब्रह्म भी वही है सब एक ही चीज हो गया लेकिन जब बात निर्थ की होती है तो आत्मा का निर्थ कहा हो रहा है कहां हो रहा है आत्मा का निर्थ इंद्रियों के बीच में हो रहा है तो आत्मा का निर्थ कहां हो रहा है रंग मंच पे हो रहा है वो रंग मंच कौन सा है तो उस रंग मंच को समझने के लिए भी दो अवस्थाइं हैं जीव की अवस्था है और एक ब्रह्म ज्यानी की अवस्था है एक सिध्य योगी की अवस्था है और एक जीव की अवस्था बनती है और एक सिध्य योगी की अवस्था बनती है ब्रह्म ज्यानी की अवस्था बनती है तो ब्रह्म ज्यानी के लिए रंग मंच आत्मा का रंग म मन्च जीवभाव है जो उसी की अभिविग्ती है आत्मा का रंग मन्च जीवभाव है वह जीवभाव से आज हादित होकर जीव भाव से ग्रसित होकर कई लिलाएं कर रहा है, कई कम्प्लेन कर रहा है, कई बाते बता रहा है कई शिकायते हैं उसकी लेकिन जो कुछ भी है उस आत्मा का रंग मंच धारन हम सब लोगों के लिए तो हम कहेंगे जीव भाव ही है तो कि जीव भाव महीं तो सारे दुख सुख दुख जीव के लिए ला रहा है, कर रहा है, बहुत कुछ कर रहा है ठीक है सुख दुख और अनेकों भावनाओं को प्रगड़ कर रहा है इसी विशय पर हमें विचार करना है उसका रंग मंच किया है यदि विमर्ष को देखोगे तो रंग मंच जीव आत्मा है जीव ही रंग मंच बनेगा लेकिन यदि बड़े बड़े संस्थाएं, बड़े बड़े मठों और उन सब को देखोगे तो आत्मा जो है वो रंग मंच फिर बनेगा तो मुख्य रुप से आत्मा का रंग मंच क्या अंतर आत्मा अंता करन जहां जीव का अंता करन होता है तो बाहरी दृष्टी कों से जीव विमर्ष की दृष्टी कों से जीव ही आत्मा का रंग मंच है नहीं तो आत्मा आत्मा का जीव ब्रह्म है बना पर जीव भी ब्रह्म से अलग नहीं होता साप साप तो बताया गया है कि जीव भी ब्रह्म से अलग नहीं होता तो आत्मा का रंगमंच ब्रह्म ग्याने के लिए आत्मा ही है अंतर आत्मा ही है लेकिन वैसे आत्मा का रंग मंच अंता करण है मन बुद्धिचित एहंकार जहां पर है जहां से कई अवस्थाएं बनती है जागरत स्वपन सुशुक्ति की अवस्थाएं बनती है जागरत स्वपन सुशुक्ति की अवस्थाएं बनती है तो आत्मा का जो रंग मंच है वो क्या है वो स्वेम आत्मा ही आत्मा का रंग मंच है उससे अलग कुछ भी नहीं है लेकिन जीव बोध में जीव रंग मंच बनता है फिर जीव बोध में फिर जीव ही रंग मंच बनना शुरू कर देता है इस विशाय को हमें समझना है कि आत्मा निर्ट करता है ये तो हो गया लेकिन निर्ट कहां करेगा रंगमंच पर तो आत्मा का अंतर आत्मा ही रंगमंच बन जाता है नहीं तो जीवबोध जीवत्व या जीवभाव ही उस आत्मा का रंग मंच बनता है मुख्युरुप से यही बात कि उसका रंग मंच भाई वो निर्थ करता कहां पर है तो अंता करण में हमारे निर्थ करता है यह हम कह सकते और ब्रह्म ज्यान को प्राप्त करकर समझ में आ जाएगा कि कुछ भी नहीं है जो है वो ब्रह्म ही है सारी लीला उसी का है सारी लीला उस ब्रह्म की ही है ऐसी विचारधारा के साथ शास्त्रों के प्रति आत्मा क्या आत्मा का निर्थ क्या आत्मा का रंग मंच क्या अभी और भी बाकी है देखेगा कौन निर्थ को उसके बारे में भी आगे हम चर्चा करेंगे, लेकिन बाद में कल फिर से लाइब चर्चा आएगी उसमें नहीं तो अभी जीवत्व बोध में जीव ही आत्मा का रंगमंच बनता है उसका अंताकरन जीव का जहां मन बुद्धिचित एहंकार हम कहते हैं आत्मा का रंगमंच स्विम आत्मा ही है, दूसरा कोई बन नहीं सकता है तो इस तरह की बातों को भी पूछ्टी यहां पर करते हुए लिखा गया है आत्मा का रंगमंच आत्मा ही हो सकता, दूसरा कोई हो यह नहीं सकता ऐसे माना है लेकिन यह मानना ग्यानियों का है अन्य था भाव विभोर होकर हम समझ सकते हैं कि जहां भावनाओं का अत्यधिक प्रसार है भावनाओं का जहां अत्यधिक प्रसार है भावनाओं का जहां अधिक विस्तार है वहाँ पर आत्मा का रंग मंच जीव भाव है उसे जीव भाव में तो कि जो सुध्ध रूप है आत्मा का वो तो भावातीत है वो भावातीत है इसलिए भाव रूप में वो जीव भाव में ही निर्थ करता है जीव भाव में ही निर्थ करता है इसी को समझाने के लिए रंगो अंतरात्मा ऐसे लिखा गया चलिए इसके आगे अभी और सुत्र हैं हम उनको देखेंगे उनको समझेंगे और उन पर चर्चा करेंगे लेकिन आगे जो है अभी आप इस विडियो को इस व्याख्यान को हम व बने रहें सबस्क्राइब शेर जरूर करें और ध्यान योग का कोर्स करना चाहते हैं वैसे ध्यान योग का कोर्स तो सुरू हो चुका है 14 जून से जो शुरू हो था उसकी लाइव क्लासेस भी शुरू हो चुकी है इसलिए अब 14 जून वाले बैच में किसी को कोई एड्मि के साथ श्रावन मास शुरू होता है साधना का मास कहा जाता है उसमें जो है यह चर्चा शुरू होगी और उसी समय सुर्य का जो आप जूइन कर पाएंगे जब 14 सन मेंबर्शिप है जूपिटर मेंबर्शिप है तो 14 जूलाई से जब कोर्सेस सुरू होंगी तभी आप उसको जूइन कर पाएंगे ठीक है जिग्यास वो तो अभी जूइनिंग संभाव नहीं है लेकिन कुछ दिनों बाद या अभी भी आप करना चाहे तो कर सकते है जूइन 14 जूलाई के लेकिन कुछ दिनों बाद आपको उसका नोटिफिकेशन या उसका पोस्ट मिल जाएगा कि हाँ 14 जूलाई से कोर्ड सुरू होने वाला है तो आप जूइन कर सकते हैं प्राकिर्टिक चिकित्सा का भी और ध्यान योग का भी चलिए अभी फिलहाद जो है विदा लेते हैं विराम देते हैं इस व्याख्यान को कल फिर मिलते हैं आप से इसी चैनल पर दिव्वे सर्जन में आगे बढ़ाते हुए सिव सुत्र के व्याख्यान को आगे बढ़ाते हुए चर्चा को आगे बढ़ाएंगे बहुत बहुत आभार आप सभी का